हेलो फ्रेंड, आज मैंने Prestige का Express Mixer Grinder मंगाया है और ये साढ़े तीन सौ वाट की है, जिसका मॉडल हमें बहुत ही अच्छा लगा और ये और मिक्सियों से बहुत बढ़िया ग्राइंडर है। तो चलिए अब हम इसकी unboxing करके देख लेते हैं कि हमारा mixer grinder कैसा आया है। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप, हमारा mixer grinder Prestige का बाहर निकल रहा है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा जार है mixer grinder का, ये छोटा जार है। तो हम इसे भी खोल कर देख लेते हैं, जो कि ये भी ग्लास से बना हुआ है, प्लास्टिक और ग्लास मिक्स है और इसमें दो ब्लेड हैं, ये देखिए आप। तो इसमें आप चटनी वगैरह कुछ भी पीस के पीस सकते हैं और इसको स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो नंबर वन का हमारा ये है। और आप ये मिक्सी को देख सकते हैं, ये हमारी मिक्सी ज़्यादा जगह भी नहीं घेरेगी और ये साढ़े तीन सौ वाट की है। आप देख सकते हैं इसका लुक, ये देखिए, और इसकी ये पावर और काफ़ी लंबी है। तो फ्रेंड हम इसको अभी आपको दिखाएंगे कि इसमें कितनी पावर है और इसमें हम क्या-क्या ग्राइंड कर सकते हैं। तो फ्रेंड थोड़ी देर में हम इसको यूज करके भी दिखाएंगे कि इसकी पावर कितनी है और इसमें हम क्या-क्या ग्राइंड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम दूसरे अपना दूसरा जार देख लेते हैं। यह हमें स्टोर स्टोर करने के लिए ये लीड मिली है, इसको हम ऊपर से ऐसे लगाकर स्टोर भी कर सकते हैं इस तरह इस तरीके से। ये देखिए, इसको आपको इस तरीके से बंद कर देना है ढक्कन को और आप इसको रख सकते हैं फ्रिज वगैरह में। तो यह हमें अलग से लीड मिली है। तो अब आप देख सकते हैं ये हमारा दूसरा जार है mixer grinder का। ये हमारा बड़ा जार है, जैसे कि आपको जूस बनाना है या आपको कुछ भी प्याज टमाटर वगैरह कुछ भी काटना या पीसना है तो आप इसमें ग्राइंड कर सकते हैं। और इसके ब्लेड हमें चार मिले हैं, ये देख सकते हैं आप, जो कि बहुत ही तेज़ हैं ये और बहुत ही जल्दी से इसमें पिस जाएगा। तो आपको इस तरीके से यहाँ पर इसको फिट कर देना है ऐसे। चलिए अब हम ये देखिए, इसके साथ भी हमें लीड मिली है। आपको अगर बड़े जार को स्टोरेज करके रखना है तो आप इसमें फिट कर सकते हैं। ये छोटे छोटे जार में भी लग जाएगा और बड़े में भी। आपको इस तरीके से, ये देखिए ये बंद हो गया है। आप इसमें स्टोर करके रख सकते हैं, जैसे आपने जूस वगैरह बनाया या चटनी वगैरह, तो आप इसमें ऐसे रख सकते हैं। तो आपको इसको इस तरीके से, अगर आपको ग्राइंड करना है तो आपको इस तरीके से इसमें लगा देना है ऐसे, और यहाँ पर ऐसे फिट कर देना है। ये देखिए ये हमारा फिट हो गया। तो चलिए फ्रेंड, अब हम इसको यूज करके भी देख लेते हैं कि हमारा ये mixer grinder grinder कैसे काम कर रहा है और कितना पावरफुल है। तो तो चलिए फ्रेंड, अब हम इसको मिक्सी को चला कर देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसमें चीनी डाल के पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इसमें चीनी डाल दी है। अब इसमें हम ये जार लगा देंगे। ये बहुत ही आसानी से बंद हो जाएगा। आपको इसे टाइट से बंद कर देना है और इस तरीके से आपको इसमें ऐसे दबा के, ये देखिए, अब आपको स्विच ऑन करके आपको इसे दबाना है, ऐसे दबा के। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारी चीनी बिल्कुल बारीक पिस गई है। बस मैंने इसे दो तीन बार दबाया है बस। चलिए अब हम इसको निकाल के देख लेते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इसमें हमें स्विच नहीं मिला है। इसे हमें स्विच से मतलब ऑन नहीं करना है, इसको हमें ऐसे यूं दबा के इसको ऐसे दबाने से चलेगी। तो इसका स्विच बंद करके हम इसको निकाल लेंगे। तो चलिए अब हम इसको, ये हमारी हमारा जार इसको दबाने से ही इस तरीके से घुमा के निकलेगा। ये देखिए निकल गया है। अब हम इसको चीनी को आपको दिखा देते हैं कितने आसानी से पिस गई है ये। और बस दो तीन बार इसको हमने दबाया था।
आप देख सकते हैं बारीक पिस गई है। अगर आपको इससे बारीक चाहिए तो आप और इसको चला सकते हैं मिक्सी को। और इसकी पावर आपने देखी, बहुत ही बढ़िया पावरफुल है ये, और बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी से पिस चुकी नहीं हमारी।
चलिए अब हम इसके प्राइस पर आ जाते हैं prestige mixer grinder के। तो वैसे तो फ्रेंड ये इसका प्राइस हमें पड़ा है चौबीस सौ पाँच रुपये और चौबीस सौ पाँच रुपये पड़ा है। और वैसे बाहर से इसका प्राइस लिखा हुआ है चौंतीस सौ पैंतालीस रुपये। तो फ्रेंड वैसे इसका प्राइस हमें सही पड़ा है। फ्रेंड आपने देख लिया, मैंने इसको आपको यूज करके भी दिखा दिया है और इसका प्राइस भी आपको बता दिया है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो unboxing की, तो आप वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो देखने के लिए thank you friend.